हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham classes में। आज की क्लास में हम पहले हमने देखो क्या किया था, टॉप 50 क्वेश्चंस किए थे railway के अंदर आने वाले, और अब बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में लेके आई हूँ। वो थे expected question, this are previous year questions जो पूछे हैं कांस्टेबल के एग्जाम में, RPF constable and RPF SI के एग्जाम में। ठीक है, तो एक बार डिस्कस करते हैं। और देखो आप मार्केट से कितनी महंगी महंगी किताबें लाते हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की, तो parcham classes के सभी फैकल्टीज आपको यूट्यूब पे ही सब कुछ प्रोवाइड करा रहे हैं। यूट्यूब पे ही आपको इतने सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिसेस आप लोगों को अवेलेबल हो रही है, तो उसका आनंद उठाइए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए अपने दोस्तों के बीच में। तो ये क्या कर रहे हैं हम, आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई के जो पीवाईक्यू आए हैं इकोनॉमिक्स के, उनको हम डिस्कस करते हैं। आगे बढ़े, अब देखो तैयारी तो आपकी हो गई होगी अब तक, है ना। जीए कोर्स हम लोगों का आप लोगों ने बहुत बहुत ज्यादा सराहा है, उसके लिए धन्यवाद। और ssc जनरल अवेयरनेस का कोर्स parcham App पे है। जिन स्टूडेंट्स ने बिल्कुल भी जनरल अवेयरनेस का नहीं ज्ञान है, नहीं उनकी तैयारी है, तो आप लोग ssc जनरल अवेयरनेस का कोर्स ले सकते हो, जिसके अंदर history, geography, polity, economy, static GK, science सब कुछ आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएगा। ठीक है, ज्यादा डिटेल्स आपको चाहिए तो आप parcham App पे जाइए और वहां पे उस कोर्स की डिटेल देखना। फिर अब हम लोगों ने क्या किया है, एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की है ssc की, जिसके अंदर आपको sectional test, subject wise breakup, tier 1, tier 2, क्योंकि ज्यादातर क्या होता है मैम टॉपिक वाइज क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं, तो वो टॉपिक वाइज क्वेश्चन प्रैक्टिस भी आप लोगों की यहाँ हो रही है। Topic wise question test series भी आप लोगों की यहाँ है। 5500 प्लस क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं बिल्कुल अपडेटेड फॉर्मेट के हिसाब से। ठीक है, आप लोग इनरोल कर सकते हो parcham App पर जाकर। उसके बाद अगर कोई भी स्टूडेंट polity और इकोनॉमी को मेरे साथ पढ़ना चाहता है बिल्कुल जीरो से, जिसने आज तक इकोनॉमी या polity कुछ नहीं पढ़ी है, उसको भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, इतना बेसिक से मैंने उसमें कराया है। आप लोग एनरोल कर सकते हो और डिटेल जो है जाके parcham App पे देख सकते हो। इकोनॉमी का सेपरेट कोर्स है, polity का सेपरेट कोर्स। अभी देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कहता है the number of times a unit of money changes hands during the unit period is called. कहता है कि एक हाथ से मैंने आपको दिया पैसा, आपने किसी और को दिया, उसने किसी और को दिया, तो जो हैंड टू हैंड ये पैसा चेंज हो रहा है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं students velocity of circulation of money. क्या कहते हैं? Velocity of circulation of money, यानी मनी सर्कुलेशन कितनी तेजी से हो रहा है उसकी वेलोसिटी क्या है। ठीक है, और अगर कोई नोट फट जाता है ना, जैसे 10 के नोट बहुत खराब होते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा प्रचलन में वही होते हैं, छोटे नोट जल्दी फटते हैं। उसका कारण क्या है? क्योंकि उनका वेलोसिटी हाई होता है। तो जब कोई नोट खराब हो रहा है उसको क्या कहते हैं? उसका सॉइल रेट। क्या कहते हैं? सॉइल रेट, मतलब वो मिट्टी से बन रहे हैं। ठीक है, सॉइल रेट। तो इस, इन दोनों शब्दों को याद रखना। फिर ये बेस मनी क्या होता है? बेस मनी होता है जिसको हम एम नोट कहते हैं, हाई पावर्ड मनी कहते हैं। क्या कहते हैं? High powered money. ये आरबीआई ने जितना भी रुपया बनाया है, जितने भी करेंसी प्रिंट की है, उसको हम बेस मनी या हाई पावर्ड मनी, और इसका सिंबल होता है एम नोट।
रेमिटेंसेस क्या होता है? मान लीजिए आपके, आपकी नौकरी लग जाती है किसी दूसरे देश में और आपकी फैमिली रहती है इंडिया में, आप इंडिया में अपनी फैमिली के लिए जो पैसा भेज रहे हो, these are remittances, ठीक है, उसको रेमिटेंस कहेंगे। और इंडिया लगातार पिछले 10 सालों से रेमिटेंस में नंबर 1 पे है, सबसे ज्यादा रेमिटेंस भारत के यूएई से आ रहे हैं। Zero economic profit, zero economic profit का मतलब क्या है? जब आपका जितना आपका टर्नओवर रहा उतनी ही आपकी लागत लग गई, यानी आपने कुछ सरप्लस नहीं कमाया, कुछ प्रॉफिट नहीं कमाया। 100 रुपए लगाए थे, 100 रुपए ही कमाए हैं, प्रॉफिट जो है वो जीरो है, ठीक है, इसको जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कहते हैं। तो जो वेलोसिटी है वो क्या होता है, हैंड टू हैंड कितने, अ, नोट, नोट्स जो है कितनी तेजी से चेंज हो रहे हैं, यानी कि आप मेरे हाथ से पैसा किसी और के हाथ में गया, उससे किसी और के हाथ में, इसको velocity of circulation of money कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, with reference to the impact of globalization on the Indian economy, the economic reform were divided into two parts. कहता है जब ग्लोबलाइजेशन का असर देखा गया <clears throat> तो इकोनॉमी को, I am sorry, economic reforms को दो पार्ट्स में तोड़ दिया गया। एक थे स्ट्रक्चरल रिफॉर्म और एक थे स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम रिफॉर्म। तो जो स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम थे, यानी हाल फिलहाल हमको क्या करना है, हमको इकोनॉमी में स्टेबिलिटी लानी है, ये थे शॉर्ट टर्म के लिए। और जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म थे कि हमको पूरी इकोनॉमी का स्ट्रक्चर ही बदलना है, वो था लॉन्ग टर्म रिफॉर्म। तो ये यही पूछ रहा है कि स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम जो है वो कैसा था, वो शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए था, ठीक है। अब चलते हैं next, average propensity to consume क्या होता है। प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है पहले ये समझिए। देखो आपकी जो इनकम होएगी स्टूडेंट्स, इनकम को दिखाते हैं वाई से, वो या तो आप कंज्यूम करोगे या तो आप सेव करोगे, या तो आप कंज्यूम करोगे या तो आप सेव करोगे। आप अपनी इनकम का कितना हिस्सा कंज्यूम कर रहे हो, आप अपनी इनकम का कितना हिस्सा कंज्यूम कर रहे हो, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं कि उसको हम, एक मिनट, आप अपनी इनकम का कितना हिस्सा कंज्यूम कर रहे हो उसको हम कहते हैं एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, ठीक है। और हम अपनी इनकम का कितना हिस्सा सेव कर रहे हैं उसको कहते हैं average propensity to save, average propensity to save, ठीक है। अब अगर मैं इनको कैलकुलेट करूं C by Y plus S by Y, तो वाई हो गया कॉमन, ठीक है, वाई मैंने एलसीएम ले लिया, सी प्लस, मैं आपको बोर्ड पे दिखाती हूँ, बोर्ड पे सिखाने की कोशिश करती हूँ। देखो आपने अपनी इनकम का कितना हिस्सा कंज्यूम किया है, ये है एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, ठीक है, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। आपने अपनी इनकम का कितना हिस्सा सेव किया है, this is average propensity to save, ठीक है। तो अब तुम यूँ देखो, मुझे क्या करना है, मुझे इन दोनों को ऐड करना है, तो C plus Y plus S plus Y, आपने वाई ले लिया एलसीएम, ये क्या आ गया सी प्लस एस। और कंजम्पशन प्लस सेविंग क्या होती है, आपकी इनकम होती है, तो इसकी जगह भी मैं वाई लिख सकती हूँ, यानी वाई बाय वाई क्या आ गया 1। यानी कहने का मतलब क्या है, जो एपीसी होता है और जो एपीएस होता है वो किसके इक्वल होता है, वो 1 के इक्वल होता है। और यहाँ पे ये क्या पूछ रहा है, ये क्या पूछ रहा है, सवाल क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है कि एपीसी किसके बराबर होगा, एपीसी किसके बराबर होगा। तो आप देख लीजिए एपीसी किसके बराबर होगा। एपीसी जो है वो 1 माइनस एपीएस के बराबर होगा, 1 माइनस एपीएस के बराबर होगा। तो ऑप्शन देखते हैं है क्या, बिल्कुल है 1 minus average propensity to save. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको देखिए, कहते हैं if the price elasticity of a demand is less than 1, ED कहता है, हमने इलास्टिसिटी इन डिमांड किया है, ED is less than 1 then the demand for the goods is said to be. तो कौन सी डिमांड कहलाई जाएगी? देखो यूनिटरी इलास्टिक में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होती है 1, परफेक्टली इलास्टिक में ईडी होता है इनफाइनाइट, इन इलास्टिक में ये होती है लेस देन 1 और परफेक्टली इन इलास्टिक में ये होती है 0। ठीक है, तो लेस देन 1 किसमें आ रही है, इन इलास्टिक में। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा 2। Now the next question is reverse repo rate के बारे में बात हो रही है। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है स्टूडेंट्स? रिवर्स रेपो रेट होता है जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कोई भी बैंक अपना सरप्लस मनी आरबीआई में डिपॉजिट कर देता है टू अर्न इंटरेस्ट। इंटरेस्ट को अर्न करने के लिए जब कोई बैंक अपना सरप्लस मनी आरबीआई को दे देता है, ठीक है, उसको हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। तो when bank deposits its excess money in RBI then RBI provide some interest to that bank, और इसी इंटरेस्ट को हम रिवर्स रेपो कहते हैं। यही बिल्कुल सही आंसर है। Now the next question is which of the following is not related with the primary sector of economy. आपको पता है प्राइमरी सेक्टर होता है, सेकेंडरी होता है और टर्शरी होता है। टर्शरी के फिर दो हिस्से होते हैं, क्वीनरी और क्वाटरनरी। ठीक है, तो ये कहता है प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, जो रॉ मटेरियल, जो बेस बनता है बाकी इंडस्ट्री का, ठीक है, उसको प्राइमरी सेक्टर कहते हैं। तो इनमें से क्या प्राइमरी सेक्टर ऑफ से रिलेटेड नहीं है, जो नहीं है। फिशिंग प्राइमरी है, डेयरी फार्मिंग है, फॉरेस्ट्री फार्मिंग है, बैंकिंग जो है ये टर्शरी है। तो आंसर क्या आ जाएगा, बैंकिंग। ठीक है, now the next question is the 1 rupee note bears the signature of the. एक रुपए के नोट पे किसके साइन होते हैं? देखो स्टूडेंट्स, 2 रुपए से लेके जो भी अभी मैक्सिमम डिनोमिनेशन है 500 का, इसके ऊपर किसके होते हैं, आरबीआई गवर्नर के साइन होते हैं। ठीक है, एक रुपए के नोट और ऑल कॉइन्स पे, एक रुपए के नोट और कॉइन्स पे किसके होते हैं, फाइनेंस। कॉइन्स पे तो किसी के साइन नहीं होते, कॉइन्स पे किसी के साइन होते ही नहीं है। एक रुपए के नोट पे होते हैं फाइनेंस सेक्रेटरी के साइन। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, finance secretary, secretary ministry of finance के जो होते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, The Kakrapar atomic power station is located in which of the following state? ये सूरत में बनता है 1993 और सूरत कहाँ है? ये है गुजरात में। तो जो काकरापार एटॉमिक पावर स्टेशन है ये कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है। Now the next is which of the following is not a method of measuring national income. अब नेशनल इनकम जब मैंने आपको करवाया है, अब आप कहेंगे मैम हमने तो बैच नहीं लिया, तो स्टूडेंट्स बहुत सारी चीजें मैंने यूट्यूब पे भी करवाई है, ठीक है। और आपको अभी आने वाले समय में इकोनॉमिक्स में किस चीज की नीड है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं उसी सीरीज को शुरू कर दूंगी। थ्योरी का आप बता सकते हैं एमसीक्यू के अलावा, एमसीक्यू तो वैसे भी हम करवाते ही रहते हैं, ठीक है। तो जरूर मुझे सजेस्ट करना कमेंट सेक्शन में कि आप अब क्या पढ़ना चाहते हो मुझसे इकोनॉमी के अंदर। तो यहाँ पे ये बताना है कि नेशनल इनकम का कौन एक मेथड नहीं है। तीन मेथड होते हैं नेशनल इनकम के, कौन कौन से? एक होता है income method, expenditure method, production method. इसके अलावा और कोई मेथड नहीं होता। ये तीनों दिए हुए हैं। इंटरमीडिएट गुड मेथड कोई मेथड नहीं होता, इसलिए one is the answer. Which type of tax acts as a automatic stabiliser in the economy? Economy के अंदर ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर की तरह कौन काम करता है? ये करता है कौन सा? आपका proportional income tax. Income tax को क्यों स्टेबलाइजर कहते हैं? ये इकोनॉमी को स्टेबल क्यों कर रहा है, इसको समझो। क्योंकि जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे आपका टैक्स बढ़ता है। अगर आपकी इनकम नहीं बढ़ रही तो आपका टैक्स भी नहीं बढ़ रहा, यानी ये अमीर और गरीब के अंदर एक बैलेंस बनाता है, ठीक है। तो इसलिए इसको इकोनॉमिक स्टेबलाइजर के नाम से जाना जाता है। प्रोफेशनल टैक्स स्टेट गवर्नमेंट का होता है, स्टेट गवर्नमेंट लेती है और ये एक डायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। वेल्थ टैक्स खर्चे पे लगता है, capital gains tax union government लेती है, यूनियन गवर्नमेंट लेती है, ये भी एक डायरेक्ट टैक्स है। कैपिटल गेन्स टैक्स अगर आप कोई एसेट एसेट जो है वो सेल कर रहे हो और उस एसेट की सेलिंग पे अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो उस प्रॉफिट पे जो टैक्स लगता है उसको कैपिटल गेन्स टैक्स कहते हैं। Now the next question is which of the following is one of the open market operations by RBI? Open market operation में क्या था? जहां हम गवर्नमेंट सिक्योरिटी को सेल और बाय कर रहे हैं, जहां आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटी की खरीद और बेच कर रहा है। Buying and selling of bonds issued by government in the open market, buy and selling of bonds issued by commercial bank in the open market, only buying of bonds, only selling of bonds. तो क्या है? बाइंग भी होता है, सेलिंग भी होता है, जिसको गवर्नमेंट ने इशू किया है ओपन मार्केट में। तो आंसर क्या आ जाएगा? वन, ठीक है। Now the next question is if we deduct depreciation from GNP, कहता है अगर हम जीएनपी में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दे तो ग्रॉस में से, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है, ग्रॉस में से आप डेप्रिसिएशन माइनस कर दोगे तो नेट निकल आएगा, तो ये क्या बन जाएगा? N N P. N P N P same रहेगा। ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया तो क्या बन गया? नेट नेशनल प्रोडक्ट। तो देख लेंगे, answer will be third, net national product.
ठीक है, now the next question is, कहता है which of the following is a public sector asset. इनमें से क्या एक पब्लिक सेक्टर सरकारी चीज है? Tata iron steel company TISCO Tata वालों की प्राइवेट है। रैनबैक्सी दवाई की कंपनी है, ये भी आपकी प्राइवेट है। रिलायंस इंडस्ट्री भी अंबानी जी की प्राइवेट है। पोस्ट ऑफिस जो है ये सरकारी है। तो पब्लिक सेक्टर एसेट क्या होता है? जिसमें maximum share holding, majority of the share holder Bharat सरकार है, उसको हम पब्लिक सेक्टर एसेट कहते हैं और पोस्ट ऑफिस उसमें से एक है। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा? Post office. Now the next question is which of the following is not a function of money. अब मैंने आपको primary function, secondary function, contingency function ये सब बताए थे। तो फंक्शंस ऑफ मनी में प्राइमरी फंक्शन कौन कौन से थे? Measure of value and, and medium of exchange. Secondary में क्या था? Store of value, transfer of value and deferred payment. तो स्टोर ऑफ वैल्यू ये मनी का सेकेंडरी फंक्शन है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज ये मनी का प्राइमरी फंक्शन है, यूनिट ऑफ अकाउंट ये भी मनी का सेकेंडरी फंक्शन है, प्राइस स्टेबिलिटी ये कोई फंक्शन नहीं है, इसलिए आंसर क्या आ जाएगा? 3। ठीक है, now the next question is which of the following commodities are exempted from GST. GST में कौन नहीं आता? कौन नहीं आता? Petrol, diesel, CNG, aviation turbine fuel, crude oil, alcohol, ठीक है, ये सारी चीजें जीएसटी से बाहर है। आप देखोगे हर स्टेट के अंदर इन चीजों के प्राइस अलग है, पेट्रोल के प्राइस हर स्टेट में अलग है, सीएनजी हर स्टेट में अलग है, डीजल हर स्टेट में अलग है। क्यों? क्योंकि जीएसटी नहीं है। अगर जीएसटी होता इन, इनके ऊपर तो पूरे इंडिया के अंदर वन नेशन वन टैक्स के अंदर ये भी आ जाते। तो alcohol, alcohol, hand sanitiser GST लगता है, पेन पे जीएसटी लगता है, वेंटिलेटर्स पे जीएसटी लगता है। अल्कोहल जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए यूज होती है, नो जीएसटी, ठीक है, नो जीएसटी। और जो टॉयलेटरी प्रिपरेशन लेबोरेटरी में यूज हो रही है उस पर जीएसटी लगेगा। ठीक है, चलते हैं आगे। कहता है GDP that takes into account the cost in terms of environmental pollution and exploitation of natural resources. GDP का वो हिस्सा जिसमें एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और नेचुरल रिसोर्सेज के एक्सप्लॉयटेशन को रोका जाता है उसको क्या कहते हैं? साफ समझ आ रहा है आपको, ग्रीनरी की बातें हैं, इकोलॉजी की बातें हैं, तो this is green GDP. Blue GDP जिसमें आप मरीन चीजों के ऊपर ध्यान दे रहे हो। NDP at FC is equals to GDP at FC minus, आप समझें NDP at factor cost is equals to GDP at factor cost minus NDP पे पहुंचना है। देखो सेम क्या है, डीपीएफसी डीपीएफसी सेम है। हमें क्या करना है, ग्रॉस से नेट पे आना है। तो ग्रॉस से नेट पे आने के लिए क्या करूं, डेप्रिसिएशन माइनस कर दूं। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, माइनस डेप्रिसिएशन अगर मैं कर दूंगी तो मैं एनडीपी पे पहुंच जाऊंगी। तो आंसर क्या आ जाएगा, A. Next question, which of the following angles of the flow of factor payment from forms the basis to estimate the national income. कहता है कि जो <clears throat> कौन सी चीज जो है नेशनल इनकम को एस्टिमेट करने का बेस है? तो ये है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन एंगल। कितना इनकम आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो उस हिसाब से हम ये देखते हैं कि नेशनल इनकम है कितना। Payment of loans by the government is an example of. Loan का जो पेमेंट हो रहा है वो किस तरीके के खर्चे में आएगा? लोन का पेमेंट कर रही है सरकार तो कैसा है, क्या इसमें फायदा हो रहा है सरकार को? बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये कैसा है, ये मतलब payment of loan by the government. अब देखते हैं इसके अंदर मतलब कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जिसके अंदर सैलरीज आ गई, जिसके अंदर सब्सिडीज आ गई, ठीक है, जिसके अंदर इंटरेस्ट पेमेंट्स आ गए, ये सारी क्या है, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। रिसिप्ट की यहाँ बात ही नहीं हो रही, वो तो क्या है, पेमेंट कर रहे हैं हम तो कमाई तो कर ही नहीं रहे, ये दोनों हट गए। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, जिसमें कुछ एसेट बनता है, क्या इसमें कुछ एसेट क्रिएट हो रहा है? देखो कैपिटल एक्सपेंडिचर में क्या होगा, या तो आपका एसेट इंक्रीज होगा या आपकी लायबिलिटी डिक्रीज होगी। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में ना तो आपका एसेट इंक्रीज होगा ना ही आपकी लायबिलिटी डिक्रीज होगी। तो जब आप लोन पेमेंट कर रहे हो तो आपका लायबिलिटी डिक्रीज हो रहा है, तो इसलिए ये क्या है, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ठीक है। Now the next question is, dash is one of the taxes where the impact lies on the person for whom it is legally imposed. किसको कहते हैं? जहां पे उसी इंसान पे जिस पे टैक्स लगा है प्रभाव इंपैक्ट उसी पे पड़ रहा है, वो क्या होता है, वो डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। इनडायरेक्ट में किसी और पे प्रभाव पड़ता है। कहता है कि domestic income, what is domestic income? Domestic income आपको निकालनी है। नेशनल इनकम दे रखी है टेन थाउजेंड, ठीक है, नेशनल इनकम दे रखी है टेन थाउजेंड और net factor income from abroad दे रखा है दो हजार करोड़, दो हजार करोड़। तो आपको डोमेस्टिक इनकम पहुंचना है। देखो डोमेस्टिक से नेशनल जाना हो तो हम क्या करते हैं, एनएफआईए प्लस करते हैं। अब नेशनल से डोमेस्टिक जाना हो तो एनएफआईए माइनस कर देंगे, तो कर दीजिए आप। नेशनल इनकम में से एनएफआईए हम माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, एट थाउजेंड करोड़। ये आपकी डोमेस्टिक इनकम आ जाएगी, तो आंसर क्या आ जाएगा, एट थाउजेंड करोड़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है which method of calculating the national income is also known as industrial origin method. ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ और ये कमेंट सेक्शन में आपको करना है। इस तरीके के क्वेश्चन आरपीएफ में पूछे हैं कांस्टेबल और एसआई के एग्जामिनेशन में। This is for you guys. Comment section में इस क्वेश्चन को कमेंट करना और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल सही आंसर देंगे। Thank you so much, take care, bye bye.